Everyone, welcome to DhruvHindi channel. आज के इस वीडियो में हम फिर से हिंदी पढ़ने का अभ्यास करेंगे, यानी हिंदी रीडिंग प्रैक्टिस करेंगे कहानी के माध्यम से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कहानी का नाम है शेर का आसन। तो इसको पूरा पढ़ेंगे, शेर का आसन। तो चलिए आगे पढ़ते हैं। शेर जंगल, ठीक है, इसको पढ़ेंगे जंगल का राजा होता है। तो इस लाइन को पूरा पढ़ेंगे, शेर जंगल का राजा होता है। वह अपने जंगल, ठीक है, इसको पढ़ेंगे जंगल में सब को, ठीक है, तो इसको पढ़ेंगे सबको डरा, ठीक है, इसको पढ़ेंगे डरा कर रहता है। वह अपने जंगल में सबको डरा कर रहता है। शेर भयंकर, ठीक है, इसको पढ़ेंगे भयंकर और बलशाली, ठीक है, इसको पढ़ेंगे बलशाली होता है। <clears throat> शेर भयंकर और बलशाली होता है। एक दिन शहर का राजा, ठीक है, इसको पढ़ेंगे राजा जंगल में घूमने, ठीक है, इसको पढ़ेंगे घूमने गया। एक दिन शहर का राजा जंगल में घूमने गया। शेर ने देखा राजा हाथी पर आसन, ठीक है, इसको पढ़ेंगे आसन लगा कर बैठा है। शेर ने देखा राजा हाथी पर आसन लगाकर बैठा है। शेर के मन में भी हाथी, ठीक है, इसको पढ़ेंगे हाथी पर आसन लगाकर बैठने, ठीक है, इसको पढ़ेंगे बैठने का उपाय, ठीक है, इसको क्या पढ़ेंगे, उपाय सूझा। ठीक है, शेर के मन में भी हाथी पर आसन लगाकर बैठने का उपाय सूझा। शेर ने जंगल, ठीक है, इसको पढ़ेंगे जंगल के सभी जानवरों को बताया। ठीक है, तो चलिए इस लाइन को पूरा पढ़ लेते हैं। शेर ने जंगल के सभी जानवरों को बताया और आदेश दिया कि हाथी पर एक आसन, ठीक है, इसको पढ़ेंगे आसन लगाया जाए और आदेश दिया कि हाथी पर एक आसन लगाया जाए। तो चलिए आगे पढ़ते हैं। बस क्या था, बस क्या था, झट से, ठीक है, आसन लग गया। तो चलिए इस लाइन को पूरा पढ़ते हैं। झट से आसन लग गया, शेर उछल कर, ठीक है, इसको पढ़ेंगे उछल कर हाथी पर लगे आसन में जा बैठा। हाथी पर लगे आसन में जा बैठा। हाथी जैसे ही, ठीक है, आगे की ओर चलता है, हाथी जैसे ही आगे की ओर चलता है, आसन हिल जाता है, आसन हिल जाता है और शेर, ठीक है, इसको पढ़ेंगे शेर नीचे धड़ाम से गिर जाता है। तो चलिए इस लाइन को पूरा पढ़ते हैं। और शेर नीचे धड़ाम से गिर जाता है। शेर की टांग टूट गई। ठीक है, तो इसको पढ़ेंगे शेर की टांग टूट गई। शेर खड़ा होकर कहने लगा, शेर खड़ा होकर कहने लगा, पैदल चलना, ठीक, इसको पढ़ेंगे चलना ही ठीक रहता है, पैदल चलना ही ठीक रहता है। तो आज का कहानी यहीं तक ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, make sure do subscribe. Thanks for watching.